तो चलिए सिल्के इसके पार्ट्स तयार करते हैं सबसे पहले हम स्लीब्स में फिल लगाते हैं यह स्लीब्स है इसकी फिल बना लेते हैं इसकी इसकी प्रैस करके यह डबल है और शीब्स कि तैयार कर लिया इसलीब्स प्लेटें डालेंगे यौब ferry 구AI ₹ continuously भ forbies झाल झाल इस तरीके से हमने चोटी-चोटी प्लेटे डालके शील को तैयार के लिए अब हम इसमें बाजू में इसको अटेच करेंगे तो इस थोड़ा सा एक्स्ट्रा इसको निकाल देंगे तो यह उपर वाला कपड़ा और नीचे अस्तल वाला दोना कपड़े हैं मारे तो सबसे पहले हम इसको अस्तल को ऐसे जो हमें नीचे फोल्ड करना है पहले उसको फोल्ड कर लेंगे इस तरीके से एक स्लाइस पर लगा लेंगे अब इस पर फिल को लगा लेंगे वो तो एक साथ भी लगा सकते हैं लेकिन क्या है वो सेटिंग नहीं बैठेगी एक साथ लगाने में उपर नीचे कप्ला खिसक जाए रही हैं एक करकेश को जोड़ लेंगे इस तरीकी से देखिए हम अब उपर वाला कपड़ा इस पर इस तरीकी से फॉल्ड करके इसको भी हम यह इस तरीके से अटेज कर देंगे एक स्लाइस को लगा देंगे इस तरीके स्लावी करद। हम यह देखिए ऐसे इस तरीके से ही हमने लगा ली अब हम इस पर एक लैस लगा देंगे तक यह सिलाई भी हमारी छुप जाए और थोड़ा सुन्दर भी लगेगा लैस लगाने से उपर से एक पतली से लैस अटेज कर देंगे आप जाओ तो मोटी वाली भी लगा सकते हो अब हम इसके इस पर कच्चा कर देंगे या वाजू को रोग देंगे इस तरीके से हम इस बाजू को तयार कर लेंगे इसे हम दूसरी बाजू को ही तयार कर लेंगे अब इसको हम बराबर कर देंगे और इसका एक्स्टा कपड़ा निकर देंगे हलकी सी आगी से और छटाई कर देंगे इस तरीके से इस देखिए दोनों सिलीज हमारी है फील लग की तैयार हो गई अब इसका बैक तैयार करते हैं यह इसका बैक है इस तरीकी से कच्चा करके हमने इसको रोग लिया है अब हम पिछली जो प्लेट डालेंगे उसका निसान लगाएंगे साड़े चार इंची पर हम लगाते हैं तो करीब यहां एक हलका सा कट लगा देंगे हिसली नाल दी अब क्या करते हैं अब क्या करते हैं यह इसका बादे हैं करेंगे हम इसको बाबस से करके सीधा करके इसको और यहां से हम एक छोटी सी इसमें बैक में डिजाइन डालेंगे रेट कलर की कॉम्बिनेशन देगे लेकिन पहले इसकी एक बीच वाली जो डिजाइन निंग लगाईए वह पट्टी तहीया करेंगे तो हमें इतनी जितना आपको बड़ा गला रखना है उतनी पट्टी लगा लेंगे तो यह पट्टी हमारी हुआ अधा है पांच इंची की अउपन नीचे इसमें पाइपिन लगाएंगे दोनों तरब तो यह साड़े से आर के सम्दीन गह जाएगी तो चले इसमें पहले पाइपिन लगा इस परी किसी पट्टी हमने लगा ले इसको फोल्ड कर देंगे इस तरीकी से यह दोनों पट्टी हमने इस पर लगा ले पाइपिंग की अब हम इसमें बीच में कोई भी डिजाइन अपनी इच्छानु साथ डाल सकते हैं जैसे जैसे जो एक पट्टी हमें बना लेनी है यह वली ऐसे इस तरीकी से सिधी पट्टी कर आटेंगे और इसको इस इस तरी की से सिलके पलट देंगे इस तरी की से हमें ये पत्ती बना ली आप्यम्स पे पिश्थ हो जैसे लगा सकते हों जैसे विखाने हैं एसे लगा सकते हों बंहीं हाँ पर इसको इस तरी की से लगाते हों झाल झाल इस तरीके से पीछे की सिंपल सी डिजाइन तैयार कर लिए आप इम इसको डेकोरट करने के लिए कुछ भी लगा देंगे जैसे कोई बटन शो बटन या कोई फूल जैसे इस तरीके से आप एक भी लगा सकते हो सुई से इसको सबसे पहले बीच में लगाना है कोई भी आप शो बटन लगा सकते हो कुछ भी ऐसे तरीके से हम एक छोटी सी हलकी सी सिंपल सी डिजाइन तैयार कर सकते हैं तो अब हम इसके आगे वाले भाग को तैयार करते हैं उसके बाद इसको बैक में जोड़ेंगे तो आगे वाले भाग मैंने आपको पहले वाले वीडियो में बता दिया कि हम कैसे तैयार करते हैं फिर भी मैं एक बहुर बता देती हूं आपको तो इसको हम पहले कच्चा करके रोक लेंगे प्लेटे डालेंगे दोनों आगे की दोनों पार्ट उपर अब यह आगे की दोनों पार्ट भी हमने तैयार कर लिया है इन दोनों पर पट्टी लगाएंगे कि दोनों पार्टी भी लग गई है देखिए शिलाई बरावर आ रहे है गला भी बरावर आ रहा है अब हम इसमें बैक वाला हिस्सा जोड़ लेते हैं जोड़ लेते हैं दोनों के तो यह हमारे दोनों के अलग अलग पार्टे अभी हमने इसमें बीच का इससा नहीं जोड़े उससे पहले हम इसमें सॉड़र जोड़ लेते हैं कर दोनों सॉल्डर हमारे आगे पीचे की इससे दोनों हमने जोड़ लेते हैं अब हमें सबसे पहले इसमें पाइपिन लगानी है उसके बाद में हम इसका बीच का इजाइन वाला हिससा जोड़ेंगें अब ही पट्टियों को जोड़ लेते हैं पहले पाइपिन वाली पट्टियों को इस तरके से जोड़ लेंगे इस तरीके समने लंबी लंबी दो पट्टियों तयार कर लें पाइपिन लगानी के लिए चलो इसमें पाइपिन लगाते तो पहले एक हिस्से में लगाएंगे गले से और पीछे वाले हिस्से तक पूरी पाइपिन हम लगा देंगे फिर दूसरे वाले में लगा लेंगे इस तरीके से इस तरीके से आगे वाले गले से और पीछे तक पूरी पाइपिन लगा लेंगे इस तरीके से इंको सिल्लिय पाइपिन लगा लेंगे को गोल पाइपिन में हम फोल्ड करेंगे करेंगे झाल यह देखिए बराबर से मारी टाइपिन लग गई पीछे वाले हिस्से तक अब हम इनको फोल्ड कर देंगे चौदे इंच भी लंबाई रखते हुए यहां से सॉल्डर से नापेंगे और इनको यहां से हम फोल्ड कर देंगे चौदे इंच यहां रहा है चौदे इंच भी लेखिए बागी कहां में फोल्ड करना है अब यह बना ही हुई जो हमारी डिजाइन है उसको हम इसमें बैक वाले हिस्से में आटेज कर देंगे अब इदर वाले हिस्से को भी इसमें आटेज कर देंगे यहां से प्रूप बना हम इसमें आटेज कर देंगे इसमें आटेज से को जाएंगे एक यहां से पता ही है कि यह देखिए इस तरीके से सिंपल सी डिजाइन इसमें तेयार हो जाएगी अभी हमें इसमें फ्रील वाली बाजियों जोड़नी है तो इस तरीके से यह फ्रील हमने यहां लगाई थी इसलिए हमने यहां पर पीछी बैक में में डिजाइन डालनी पड़ी तक ही इसका चारो तरफ से कॉंबिनीशन बना रहे है इसलिए आप इस तरीके से कोई भी सिंपल डिजाइन डाल सकते हो और यह बाजियों भी प्रील लग के तेयार है अब इनको में अटेज करते हैं चलिए बाजो जोड़तें लगा के और वही तरीके से हम बाजो इसमें जोड़ देंगे मैं हाँ पर आपको बंद वाली बाजो नहीं बता रहे है खुली बाजो जो अटेज करते हैं वही में जोड़ रहे हूं इस तरीके से हमने दोनों फ्रील वाली बाजो इस मैटेज कर ली आगे वाले हिस्से को भी हम फॉल्ड कर लेंगे कर दोनों साइड हमें यह फेस्टिवाली सलाई करनी है इधर भी कर देते हैं अब इसकी कमर में आप लेते हैं कमर के हिसाब से इसको उनतीस इसकी कमर है तो इसकी फिटिंग कट आका लगा देंगे फर्ष्ट यहां आ रही है इसके बाद हमें यह पट्टी छोड़नी है आई वाली और इसको चार हिस्सों में बाढ़के हमें फिटिंग टाका लगाना है तो इसकी लूजिंग यहां डेडी इंची पे आ रही है तो डेडी इंची का में चारोत्रब कारें यहां लागा देती हूं तो इस तरीके से इसकी फिटिंग लगा के रही कम्प्लीट कर दिया यह देखो बाजू भी पिटिंग हो गई यह फिल दौनों में फिल आ गई इस तरीके से इसकी बाजू से कॉम्मिनेशन देते हुए यह देखें यह इसमें इसका कॉम्मिनेशन आ गया बैक में भी हल्की फुलकी से डिजाइन हो गए तो इस तरीक से यह फ्री लग के तयार प्रेट ब्राज हो गया आप इसमें हम पीछे की डोरी अटेज कर देते हैं तो यह दोरी है तो इसमें मैं आपको बता देती हूं यह दोनों कलर है इसके लाउज के दोनों कलर हैं दोनों कलर को हम लेंगे और इसके प्रेशन तयार करेंगे अभी तो इस तरीके से यह दोनों कपड़े ले लिए तो एक को नीचे रखना है और दूसरे कलर को ऊपर रखेंगे और इस तरीके से डोरी को अंदर रखेंगे इन दोनों को मिलाते वे शिसलाई कर देंगे इस तरीके से इसकी मैच की हमने यह दोरी तयार कर लिए अब इसको भी हम अठेच कर देते हैं उसके बाद बलाउस तयार है किस तरीके से इस फ्रील लगाई जाती है हलकी फुलकी डिजाइन भी आप इस तरीके से कॉम्बिनीशन के इंचाब से लगा सकते हो और बलाउस कंप्लीट कर सकते हो लुकिंग देने वाले ब्लाउज आप कम्प्लीट कर सकते हो तो उमीद है आपको अच्छी लगी होगी मेरी वीडियो और समझ में आ गया होगा की फ्रिल कैसे लगाई जाती है किस तरीके से हम एक डिजाइन बना के एड़्जेस्ट कर सकते हैं ब्लाउज को अच्छी तरह आ सब्सक्राइब कीजी मेरे चैनल को थेंक यू